So hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं आमिर और आज के इस वीडियो में हम आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बताएंगे। देखिए, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ना कि जो आपका यूपीटीयू होता है उसमें आपके बी फार्मा कोर्स के लिए टोटल कितने गवर्नमेंट कॉलेज हैं, टोटल कितने गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं, जो जो कॉलेज हैं, जो जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उसकी फ़ीस कितनी होती है एक साल की, उसका Placement कैसा है या फिर उसमें सीटें कितनी हैं, और इसके बारे में भी बताएंगे कि उस कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए आपका कितना नंबर होना चाहिए। अगर हम गवर्नमेंट कॉलेज के बारे में बात करें ना तो आप यकीन नहीं करेंगे, आप आश्चर्य हो जाएंगे। आपके यूपीटीयू में बी फार्मा कोर्स के लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही गवर्नमेंट कॉलेज है जिसका नाम है government pharmacy college B R D medical college campus Gorakhpur. इसका जो कॉलेज कोड है यूपीटीयू में वो है नौ सौ सैंतीस। अगर हम इसके सीटों के बारे में बात करें तो जैसा कि एक गवर्नमेंट कॉलेज है और जो आपके गवर्नमेंट कॉलेज होते हैं उसमें साठ सीटें होती हैं जनरली, तो इसमें भी साठ सीटें हैं आपके बी फार्मा कोर्स के लिए। और वहीं पर अगर हम इसके Placement के बारे में बात करें तो Placement का अभी कोई रिकॉर्ड उतना अच्छा खासा इसका है नहीं, क्योंकि अभी न्यू है तो इसलिए कुछ कहा नहीं जा सकता। और वहीं पर अगर हम इसके फ़ीस के बारे में बात करें तो इसका फ़ीस भी मतलब कंफर्म नहीं है क्योंकि ये अभी बहुत जल्दी ही ऐड हुआ है। तो आपके यूपीटीयू में बी फार्मा कोर्स के लिए सिर्फ और सिर्फ एक गवर्नमेंट कॉलेज है जो कि मैंने आपको बताया हुआ है। ये तो हुआ आपका गवर्नमेंट कॉलेज। लेकिन अगर आपको गवर्नमेंट में ही एडमिशन लेना है ना तो आप चाहें तो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन ले सकते हैं। उत्तर प्रदेश के अंदर यूपीटीयू के थ्रू कई सारे ऐसे यूनिवर्सिटीज़ हैं, कई सारे का मतलब है कि छः ऐसे यूनिवर्सिटीज़ हैं जिसमें आप चाहें तो बी फार्मा कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। तो उसमें से जो नंबर वन है वो है V B S Purvanchal university, जिसका फुल फॉर्म होता है वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी। तो ये जो यूनिवर्सिटी है वो मेरे ज़िले में है, मतलब जौनपुर ज़िले में है। तो आप चाहें तो इसमें एडमिशन ले सकते हैं। इसमें टोटल साठ सीटें हैं जैसा कि गवर्नमेंट कॉलेज है। और इसके फ़ीस के बारे में अगर हम बात करें तो इसकी जो फीस होती है वो साठ हज़ार रुपये से लेकर पैंसठ हज़ार रुपये पर ईयर तक होती है। कंफर्म नहीं है, आप चाहें तो चेक कर सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके। तो आपकी जो फीस होती है इतनी होती है बी फार्मा कोर्स के लिए। आप मान के चलिए कि साठ हज़ार रुपये पर ईयर की होती है, पहले साल की फ़ीस होती है। तो आप चाहें तो इसमें एडमिशन ले सकते हैं। वहीं पर अगर हम बात करें इसके Placement के बारे में तो इसका भी Placement मतलब उतना बहुत ज़्यादा नहीं है, है थोड़ा बहुत। उसके बाद number two M J P Rohilkhand university Bareilly. ये जो यूनिवर्सिटी है वो बरेली में है। इसका जो एक साल का फीस होता है, पर ईयर का फीस होता है, वो होता है पैंसठ हज़ार रुपये per year B pharma course के लिए। इसमें टोटल साठ सीटें हैं। अगर आपके यूपीटीयू में अगर आपका दो सौ प्लस नंबर है या फिर दो सौ बीस प्लस नंबर है, दो सौ पचास प्लस नंबर है, तो आप चाहें तो इस कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। सॉरी, आप चाहें तो इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकते हैं। इसको चॉइस फिलिंग के टाइम पर चूज कर सकते हैं। उसके बाद number three C S J M Chhatrapati Shahu ji Maharaj university Kanpur. आप चाहें तो इसमें भी एडमिशन ले सकते हैं। ये भी एक गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, इसमें भी टोटल साठ सीटें हैं। इसका जो फीस है पर ईयर का, फर्स्ट ईयर का बी फार्मा कोर्स के लिए वो है अड़सठ हज़ार रुपये।
अगर आपको इसमें एडमिशन चाहिए तो इसमें एडमिशन लेने के लिए अगर आपका दो सौ पचास प्लस नंबर है या फिर अगर आपका दो सौ अस्सी प्लस नंबर है तो बहुत ढेर सारे चांसेस रहेंगे कि ये यूनिवर्सिटी आपको मिल जाए। तो अगर आपका दो सौ पचास प्लस नंबर होता है या फिर अगर आपका दो सौ बीस प्लस नंबर है ना, तो भी आप चाहें तो इसको काउंसलिंग के टाइम पे चूज कर सकते हैं, मिलना होगा मिल जाएगा, नहीं तो कोई बात नहीं। फिर उसके बाद नंबर फोर बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी झांसी। जैसा कि एक आपका है बी I E T Jhansi, वो आपका गवर्नमेंट कॉलेज है। ये जो आपका है बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी झांसी, ये आपका गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। उसमें बी फार्मा कोर्स नहीं है, इसमें बी फार्मा कोर्स है। तो इसमें बी फार्मा कोर्स की जो फीस है पर ईयर की वो है इकसठ हज़ार रुपये फर्स्ट ईयर की फ़ीस है, और इसमें बी फार्मा कोर्स के लिए टोटल साठ सीटें हैं। तो अगर आपके U P T U entrance exam में बी फार्मा कोर्स के लिए दो सौ पचास प्लस नंबर है या फिर अगर आपका दो सौ बीस प्लस नंबर है या फिर अगर आपका दो सौ नंबर भी दो सौ से ऊपर भी नंबर है, तो आप चाहें तो इसको अपने चॉइस फिलिंग के टाइम पे चूज कर सकते हैं। मिलना होगा मिल जाएगा, नहीं तो कोई बात नहीं। ये आपके लिए सबसे अच्छा ऑप्शन रहेगा गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में। फिर उसके बाद number five doctor Bhimrao Ambedkar university Agra. फिर अगर हम इसके सीट के बारे में बात करें तो इसमें भी टोटल साठ सीटें हैं। इसका फीस मुझे नहीं मिला, मैंने खोजा मुझे नहीं मिला। आप भी आप जाइए चेक कीजिए, अगर आपको जानना है आप गूगल पे चेक कर सकते हैं, अगर आपको मिलता है तो आप चाहे तो इसमें भी एडमिशन ले सकते हैं। इसमें एडमिशन लेने के लिए अगर आपका दो सौ प्लस नंबर है, दो सौ के ऊपर नंबर है, या फिर अगर आपका एक सौ अस्सी के ऊपर नंबर है ना, तो आप चॉइस फिलिंग के टाइम पे इसको चूज कर सकते हैं। मिलना होगा मिल जाएगा, नहीं तो कोई बात नहीं। और वहीं पर अगर आपका दो सौ प्लस या फिर दो सौ बीस प्लस होगा या फिर अगर आपका दो सौ पचास प्लस होगा, तब तो मतलब बहुत ढेर सारा चांसेस रहेगा कि ये यूनिवर्सिटी आपको मिल सकता है। फिर उसके बाद number six Uttar Pradesh university of medical science Etawah. इसमें टोटल साठ सीटें हैं बी फार्मा कोर्स के लिए, और इसका जो फीस है ना ये भी कंफर्म नहीं है, ये भी मुझे नहीं मिला। आप जाइए इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए, वहाँ से चाहे तो चेक कर सकते हैं अगर आपको मिल जाता है तो। इसमें एडमिशन लेने के लिए अगर आपका दो सौ प्लस नंबर है या फिर अगर आपका दो सौ बीस प्लस नंबर है तो आप अपने चॉइस फिलिंग के टाइम पे इसको चूज कर सकते हैं, आपको मिल सकता है। अगर मिलना होगा मिल जाएगा, नहीं तो कोई बात नहीं। वहीं पर अगर आपका दो सौ पचास प्लस नंबर है, दो सौ अस्सी प्लस नंबर है, तब तो श्योर है कि ये यूनिवर्सिटी आपको मिल सकता है, बहुत ढेर सारे चांसेस हो जाएंगे। तो यही कुछ ऐसे आपके छः गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी हैं आपके यूपीटीयू में बी फार्मा कोर्स के लिए, और एक गवर्नमेंट कॉलेज है आपके यूपीटीयू में बी फार्मा कोर्स के लिए जो कि आपका गोरखपुर में है, जिसमें आप चाहें तो एडमिशन ले सकते हैं। कहने का मतलब है कि ये जो मैंने आपको सात बताए हैं ना, छः यूनिवर्सिटी और एक गवर्नमेंट कॉलेज के बारे में, तो अगर आपके यूपीटीयू में तीन सौ प्लस नंबर है तब तो ये सात सातों के सातों आपको मिल सकते हैं। वहीं पर अगर आपका दो सौ अस्सी प्लस नंबर है तो भी आपको मिल सकता है। वहीं पर अगर आपका दो सौ पचास प्लस नंबर है तो आपको मतलब इसमें से हो सकता है कि कुछ मिले और कुछ ना मिले, लेकिन आपको आपको चॉइस फिलिंग के टाइम पे सातों के सातों कॉलेज को आपको चूज कर लेना है, सातों के सातों यूनिवर्सिटी को आपको चॉइस फिलिंग के टाइम पे चूज कर लेना है।